आज हम बात करेंगे पराग पाठील की फिल्म दोस्ताना की बारे में जी हाँ ये बहुत ही कम देखा गया है कि डिरेक्टर के नाम से फिल्मों को आका जाता है भोजपूरी इंडस्ट्री में तो बिल्कुल भी नहीं देखा जाता क्योंकि जहां पवन खेसारी निरहुआ जैसे कलाकार है वहाँ डिरेक्टरों को कोई पूस्ता नहीं है लेकिन संघर्स जैसे दमदार मुवी देने के बाद पराग पाठील लोगों के निगाहों में आ गए है और अब पराग पाठील भोचपूरिया के वो डिरेक्टर बन गए है जिनके साथ भोचपूरी का हर बड़ा कलाकार काम करना चाता है और ये अवसर मिला है काजल रागवानी को एक बार फिर और प्रदीप पांडे चिंटू को पहली बार और अवधेश मिश्रा को भी जी हाँ अब हम आपको बता दे कि ये फिल्म रिलीज हो गई है और चटके मौके पर रिलीज हुई इस फिल्म को शानदार ओपनिंग मिली है और इस फिल्म के चर्चे दूर दूर तक बॉलिवुड में भी है जी हाँ करन जोहर ने इस फिल्म के बारे में पोस्ट किया है और ट्विटेर पर इस फिल्म को प्रेज किया है साथ ही आपको तो पता ही होगा कि करिन जोहर की फिल्म दोस्ताना जिसमें अभिष्व एक बच्चन प्रियांका चोपड़ा और जौन इब्रहम थे इस फिल्म ने कितना बड़ा धमाल और कितना बड़ा बस क्रियेट किया था और उस साल की ये बहुत ही बड़ी सुपर हिट फिल्म थी फिर उससे भी पहले दोस्ताना बनी थी अमिताब बच्चन सर्तुहन सिनहा और जीरतमान को लेकर और तब इस फिल्म को प्रेड्यूस किया था करन जोहर के ही पापा यस जोहर ने खैर हम फिर से भोचपूरी इंडस्ट्री में वापस लोड़ते हैं और फिर हम वापस चॉपिक पर लोड़ते हैं और आपको बताते हैं कि किस तरह से बॉलिवुड में इस फिल्म को प्रेज मिल रही है तारीफे मिल रही है तो करन जोहर के बाद कोमल नहाटा पहले इस फिल प्रेज किया उसके बाद फिर उनके ट्वीट को री ट्वीट किया करण जोहर ने और अब दोस्ताना को लोग ऑब्जर्व करने लगे हैं जी हां जब बड़े-बड़े लोग किसी फिल्म को किसी भोचपूरी फिल्म को प्रेज करें तो आप समझ सकते हैं कि लोग तो यह यह देखिए क्योंकि फिल्म पिता पुत्र के इस बहतरीन रिस्तों को इस तरह दर्शाती है क्योंकि यह फिल्म पिता पुत्र के रिलेशनशिप को तो दर्शाती ही दर्शाती है लेकिन उन दोनों के बीच कितना प्यारा दोस्ताना है इसे भी दर्शाती है किस तरह पिता अपने पुत्र के लिए मायने रखता है जब वो छोटा होता है और किस तरह से फिर पुत्र के लिए पिता मायने रखता है जब वो व्रिद होता है पूरी तरह से एक सरकल को किस तरह से मस्त तरीके से पिरोया गया है और आपको बता दे कि भोजपूरी इंडस्ट्री में परागपाटिल जैसे जो निर्देशक है उनकी फिल्मों में अशलीलता आपको दूर दूर तक नहीं मिलेगी तो आप ये फिल्म अपने परिवार के सा बैट कर देख सकते हैं बिहार में इसे बहुत ही अच्छा रिस्पॉंस मिला है साथ ही आपको बता दे कि इसमें आपको अवधेश मिश्रा के पावरफुल एक्टिंग तो देखने को मिलेगी लेकिन मानगे हम प्रदीपांडे चिंटु को भी जी हां इससे पहले उनकी कई फिल्में आई होंगी लेकिन उन फिल्मों में उस तरह की शायद बात नहीं होगी या प्रदीपांडे चिंटु के अंदर वो स्पाक है उसे पहचाना पर आप पाटिल जैसे निर्देशक ने जी हां अगर आपने नहीं देखी है तो हम आपसे अपील करते हैं ये फिल्म ज बोजपुरी जगत की होट और मसालेदार गौसिप के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले